नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप आज का ज्योतिष जरा हटके। विषय है एक बड़े ग्रह के ट्रांजैक्शन का, विषय है सूर्य के राशि परिवर्तन का, विषय है सूर्य के नीच राशि में आने का, विषय है सूर्य के 17 अक्टूबर से 16 नवंबर के बीच राशिफल का, विषय है सूर्य के विशेष प्रभाव का, विषय है आपकी प्रतिष्ठा का, विषय है आपके राजा का। बात करते हैं मेष से लेकर मीन तक सूर्य का एक खास परिवर्तन जो 17 अक्टूबर 2020 से 16 नवंबर 2020 के बीच होने वाला है, क्या कुछ फल आपके लिए लेकर आया है। मित्रों, जैसा कि आप लोग को पता है, सूर्य आपकी कुंडली में पंचम भाव का कारक होता है, लग्न का ये मजबूत होता है, स्थान भाव और दीर्घ तीन प्रकार के बल लेकर के ये अपना फल देता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि वालों के लिए क्या रिजल्ट लेकर आएगा, लेकिन जानकारी ये भी दे देते हैं कि आप हमसे 3 और 4 अक्टूबर को मुलाकात कर सकते हैं मुंबई में। और दिसंबर महीने में जो दिव्य निष्पाप यज्ञ होने जा रहा उसके बारे में विस्तार से जानकारी भी आप प्राप्त कर सकते हैं। नंबर आपके सामने स्क्रीन पर है। मेष राशि, सूर्य का एक खास परिवर्तन 17 अक्टूबर से 16 नवंबर बहुत क्रोध पैदा करेगा, तनाव बढ़ा सकता है, मानसिक रूप से आपको परेशान करेगा, आग भरेगा। बहुत नियंत्रण रखिएगा। गुस्से के कारण कुछ भारी अहित अनिष्ट हो सकता है। पढ़ाई में मन लगेगा, ब्रेकअप की संभावना बनती है। कोर्ट कचहरी के मामले झगड़े की वजह से बन सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में कुछ दिक्कत रहेगी। वृषभ राशि, बड़े सुधार की संभावना है, शांति की संभावना है, मानसिक परेशानियों का अंत होगा। वृषभ राशि के लिए धन की स्थिति थोड़ी सी बेहतर होगी, प्रॉपर्टी के विवाद का हल निकलेगा, लव लाइफ बैलेंस रहेगा। मिथुन राशि, कुछ अस्थिरता की स्थिति रहेगी, लेकिन आप सुधार कर सकते हैं। सूर्य का एक खास परिवर्तन 17 अक्टूबर से 16 नवंबर के बीच आपको धन से मजबूत करेगा। एक अलग तरह की जीत का प्रभाव दिखाई देगा, सकारात्मक प्रभाव आपके साथ जुड़ा रहेगा। मानसिक रूप से बहुत मजबूत महसूस करेंगे, परेशानियों का अंत होगा। कर्क राशि, धन की स्थिति अच्छी रहेगी। द्वितीयेश होकर के सूर्य नीच में जाएंगे, रुके धन की प्राप्ति होगी, लेकिन पैसा फंसाने के भी संकेत मिलते हैं। प्रॉपर्टी आदि में अभी रुक जाइएगा, मत लगाइएगा।
गुप्त शत्रु बन सकते हैं। कर्क राशि के लिए किसी बुजुर्ग के दूर होने की संभावना है। सिंह राशि, आत्मक्षति की संभावना बनती है। कोई गलत निर्णय आपके लिए परेशानी का कारण बनेगा। धन संबंधी चिंता सताएगी। परिवार में किसी तरह के अप्रिय समाचार समाचार की संभावना बनती है। सरकारी काम में थोड़ा सा डिले करेंगे तो बेहतर रहेगा। प्रॉपर्टी के विवाद से बचने की आवश्यकता है। कन्या राशि, प्रभाव अच्छा रहेगा। द्वादशेश होकर के द्वितीय भाव में आएंगे सूर्य। बाहरी लोगों की मदद से रुके धन की प्राप्ति होगी। धन का लाभ मिलेगा। वाहन सुख परिवर्तित हो सकता है। कहीं जमीन जायदाद में निवेश कर सकते हैं। तुला राशि, आत्मक्षति की संभावना है। गलत निर्णय ले सकते हैं। क्रोध में कुछ बड़े गलत फैसले हो सकते हैं। गुस्से पर काबू रखें। अनैतिक कार्यों से बचने की आवश्यकता है। लेन देन में सावधानी बरतें। घूस घास लेना बंद करिएगा, परेशानी में पड़ सकते हैं। वृश्चिक राशि, थोड़ा सा राज्य पक्ष से आपको अप्रिय समाचार मिल सकता है। पिता की तरफ से अप्रिय समाचार मिल सकता है। कार्यक्षेत्र में छटपटाहट की संभावनाएं बनती हैं। चीज़ों में डिले करने की स्थिति आती है। गुस्से पर काबू रखें। कार्यक्षेत्र में अपने आप को ठंडा रखें, शीतल रखें और संयम, संयमित रखें। धनुराशि वालों के लिए भाग्येश होकर के नीच राशि में इनकी उपस्थिति थोड़ा सा धर्म की हानि की तरफ इशारा करता है। ऊपरी प्रभाव, प्रेत बाधा आदि की संभावना बनती है। लंबी यात्रा टाल दीजिएगा। क्रोध पर अंकुश लगाने की आवश्यकता है। धन के लेन देन में सावधानी बरतने की आवश्यकता है। रिश्तेदारों में ज़्यादा बड़बोलापन दिखाना भारी पड़ेगा। मकर राशि, पंचमेश होकर के ये आपके टेंथ हाउस में आएंगे, लिहाजा माफ कीजिएगा अष्टमेश होकर के टेंथ हाउस में आएंगे। कार्य क्षेत्र में थोड़ी सी तनाव की स्थिति पैदा करेंगे। आलस्य आपके लिए घातक रहेगा। किसी तरह के सरकारी पचड़े में ना फंसे तो बेहतर है। साफ पाक काम करना बेहतर रहेगा। हड्डियों संबंधी चिंता हो सकती है। कुंभ राशि, सप्तमेश होकर के नवम स्थान पर इनकी उपस्थिति यह दर्शाती है कि भाग्य से आपका बहुत सारा काम बन जाएगा इस महीने। भाग्य साथ देगा। थोड़ा सा अपने आप को अनैतिक होने से बचाइएगा। ध्यान दीजिएगा, अनैतिक होंगे तो दिक्कत आएगी, नहीं होंगे तो प्राप्ति होगी। मीन राशि, मीन राशि वालों के लिए सूर्य छठे के स्वामी होकर अष्टम में आते हैं। कहने के लिए विपरीत राजयोग है, लेकिन तांत्रिक क्रियाओं के चक्कर में डालता है। स्वास्थ्य पर खर्च की संभावना बताता है। कुछ अनिष्ट अकस्मात संभव हो सकता है। धन बचा कर रखें तो बेहतर रहेगा। प्रयोग क्या करना चाहिए सूर्य के इस दोष को कम करने के लिए? पूर्णतः सात्विक रखें अपने आप को। माणिक्य रूबी पहने हो तो शर्तियां निकाल दीजिएगा, बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं। सूर्य नीच के होने जा रहे हैं। और बड़ों का आशीर्वाद खूब लीजिएगा। अपने आप को संयमित रखिएगा, कम बोलिएगा, क्रोध कतई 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 मत करिएगा। बस ये चीज़ें ध्यान दें आप।
आदित्य हृदय स्तोत्र और ओम घृणि सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः मंत्र का जाप करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। बनारस आएंगे दिसंबर 19 से 25, एक बहुत बड़े आयोजन का आपको हिस्सा बनने का अवसर देते हैं। आप अगर भाग लेना चाहते हैं, हिस्सा लेना चाहते हैं, सम्मिलित होना चाहते हैं, और क्या आपको सम्मिलित होना चाहिए, इसकी विस्तार से जानकारी लेने के लिए nine five six zero four four seven zero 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 पर मैसेज या व्हाट्सएप कर सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे।